A letter to God ईश्वर के नाम एक पत्र। आइए सुनते हैं पूरी कहानी हिंदी में। वह मकान जो पूरी घाटी का इकलौता मकान था, एक निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। इस ऊंचाई से नदी तथा पके हुए मकई के उस खेत को देखा जा सकता था, जो फूलों से भरा था, जिनसे एक अच्छी फ़सल या पैदावार होने का भरोसा होता था। एकमात्र चीज़ जिसकी धरती को ज़रूरत थी, वह थी या तो भारी बारिश या फिर कम से कम एक बौछार। उस पूरी सुबह लेंचो, जो अपने खेतों से भली भांति परिचित था, ने उत्तर पूर्व के आकाश को देखने के अतिरिक्त कोई और काम नहीं किया था। अरे महिला! तो लेंचो अपनी पत्नी से कहता है, अब सचमुच ही बारिश होने वाली है। वह महिला, यानी उसकी बीवी जो रात का भोजन तैयार कर रही थी, ने उत्तर दिया हाँ यदि ईश्वर की इच्छा हुई तो। डिनर तैयार है। यह कहकर जब तक महिला ने उन सभी को नहीं बुलाया, तब तक बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे और छोटे घर के नज़दीक खेल रहे थे। भोजन के दौरान ही जैसे लैंचो ने भविष्यवाणियाँ की थी, वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगी। उत्तर पूर्व दिशा में बड़े बड़े पहाड़ जैसे बादल आते दिखाई दिए। हवा ताजी तथा सुहानी थी। वह आदमी बाहर गया और किसी और काम के लिए नहीं, बल्कि सिर्फ़ इसलिए ताकि वह अपने शरीर पर गिरती वर्षा का आनंद अनुभव कर सके। और जब वह लौटा तो उसने अचानक कहा, यह आकाश से गिरती हुई वर्षा की बूंदें नहीं है, यह तो नए सिक्के हैं। बड़ी बड़ी बूंदें दस दस सेंट के सिक्के हैं और छोटी बूंदें पाँच पाँच सेंट के सिक्के हैं। संतोषपूर्ण भाव सहित उसने पकी मकई के खेत को देखा, जो फूलों से भरा था और वर्षा की चादर से ढका था। लेकिन अचानक तेज हवा बहने लगी और वर्षा के साथ बड़े बड़े ओले गिरने लगे। यह सचमुच ही चांदी के नए सिक्कों जैसे लग रहे थे। वर्षा में भीगते हुए लड़के उन बर्फीले सिक्कों को उठाने बाहर भागे। अब मौसम सचमुच खराब होता जा रहा है, लेंचो ने दुखी होते हुए कहा। मुझे आशा है कि यह शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा, किंतु यह शीघ्र समाप्त नहीं हुआ। एक घंटे तक ओले बरसते रहे। घर के ऊपर, बाग में, पहाड़ी की ढलान पर, मकई के खेतों में और पूरी घाटी पर। खेत सफ़ेद हो गया, मानो नमक से ढका हो।
पेड़ों पर एक भी पत्ता शेष न रहा। मकई पूरी तरह से नष्ट हो गई और उस पर से फूल गिर गए या नष्ट हो गए। लेंचो का अंतर्मन उदासी से भर गया। जब तूफ़ान गुजर चुका था, तब अपने खेतों के बीच खड़े हुए उसने अपने बेटों से कहा, एक टिड्डी दल भी इससे कहीं ज़्यादा छोड़ जाता। ओले तो कभी भी बाकी नहीं छोड़ गए। इस वर्ष हमारे पास मकई बिल्कुल नहीं होगा। वह एक दुख भरी रात थी। हमारा सारा कार्य बेकार गया। कोई नहीं है जो हमारी सहायता कर सके। इस वर्ष हम सब भूखे रहेंगे। परंतु उन सभी के दिल में जो घाटी के बीच बने उस सुनसान घर में रहते थे, एकमात्र आशा अभी भी थी। ईश्वर की मदद की। इतना दुखी या परेशान मत हो। यद्यपि ऐसा लगता है कि सब नष्ट हो गया, याद रखो, भूख से कोई नहीं मरता। वे तो यही कहते हैं, भूख से कोई नहीं मरता। पूरी रात लेंचो अपनी एकमात्र आशा के संबंध में सोचता रहा। ईश्वर जिनकी आँखें जैसा कि उसे सिखाया गया था, सब कुछ देखती है। यहाँ तक कि वह भी जो मनुष्य के अंतर्मन में होता है। लेंचो एक मेहनत कश इंसान था। वह खेतों में पशु की तरह काम करता था, परंतु फिर भी उसे लिखना आता था। आगामी रविवार के दिन सुबह होते ही वह एक पत्र लिखने लगा, जिसे वह खुद शहर ले जाकर डाक में डालने वाला था। जो वह लिख रहा था वह था खुद ईश्वर के लिए पत्र। भगवान, उसने लिखा, यदि आप मेरी मदद नहीं करेंगे तो मुझे और मेरे परिवार को इस वर्ष भूखे रहना होगा। मुझे अपने खेत को फिर से बोने के लिए और अगली फ़सल आने तक जीने के लिए एक सौ पैसे की ज़रूरत है, क्योंकि ओलो ने उसने लिफाफे पर लिखा ईश्वर के लिए और पत्र को उसके अंदर डाल दिया और अब भी परेशान सा शहर की ओर चल पड़ा। डाकघर में उसने पत्र पर टिकट लगाया और उसी डाक वाले डिब्बे में डाल दिया। कर्मचारियों में से एक, जो एक डाकिया था और उस पोस्ट ऑफ़िस में भी मदद करता था, वह खूब हँसते हुए अपने अफसर के पास गया और उसे ईश्वर को लिखा गया वह पत्र दिखाया। डाकिए के रूप में अपने पूरे कार्यकाल के दौरान उसने वह पता कभी नहीं जाना था।
पोस्टमास्टर, जो एक मोटा सा दोस्ताना स्वभाव वाला व्यक्ति था, उसकी भी हँसी छूट गई। किंतु लगभग तुरंत ही वह गंभीर हो गया और डेस्क के ऊपर पत्र को खटखटाते हुए कहने लगा, कैसी आस्था है, काश मेरी भी आस्था उस आदमी जैसी होती जिसने यह पत्र लिखा है। इसने तो ईश्वर के साथ ही पत्र व्यवहार शुरू कर दिया। तो लेखक का ईश्वर में विश्वास ना डगमगाने देने के लिए पोस्टमास्टर को एक विचार सूझा। इस पत्र का उत्तर दिया जाना चाहिए। किंतु जब उसने पत्र खोला तो स्पष्ट था कि उसका उत्तर देने के लिए उसे दया भाव कागज़ और स्याही के अलावा भी कुछ चाहिए होगा। लेकिन वह अपने निश्चय पर अडिग रहा। उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे, स्वयं भी अपने वेतन का कुछ भाग दिया और उसके अन्य मित्रों को भी दयालुता के इस काम में कुछ देना पड़ा। उसके लिए सौ पैसों को इकट्ठा करना असंभव था, इसलिए वह किसान को आधी से थोड़ा सा अधिक ही भेज पाया। उसने पैसों को लेंचो का पता लिखे एक लिफाफे में डाला, उस पर और साथ ही एक पत्र पर रख दिया, जिस पर केवल एक ही शब्द हस्ताक्षर के रूप में अंकित था, ईश्वर। आगामी रविवार को लेंचो रोजाना से कुछ पहले ही वहाँ पहुँच गया, यह पूछने के लिए कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। डाकिये ने खुद उसे पत्र दिया, जबकि पोस्टमास्टर संतोष भरी निगाह से उसे पोस्ट ऑफ़िस से देख रहे थे। लेंचो को पैसे देखकर बिल्कुल आश्चर्य नहीं हुआ, उसका विश्वास ऐसा था। किंतु जब उसने पैसे गिने तो वह क्रोधित हो गया। ईश्वर गलती नहीं कर सकते थे और ना ही वह लेंचो को जो उसने मांगा था देने से मना कर सकते थे। तुरंत ही कागज़ और स्याही मांगने के लिए लेंचो खिड़की पर गया। फिर पब्लिक के लिए रखी हुई मेज पर अपनी बाहों पर बल देते हुए जो अपने विचारों को व्यक्त करने के प्रयास में पड़ रहे थे, उसने लिखना शुरू किया। जब उसने लिखना समाप्त कर लिया तो वह टिकट खरीदने खिड़की पर गया, जिसे उसने अपनी जीभ से गीला किया और फिर मुट्ठी से घूसा मारकर लिफाफे पर चिपका दिया। जैसे ही पत्र डाक के डिब्बे में गिरा, पोस्टमास्टर उसे खोलने के लिए चल दिए। इसमें लिखा था, ईश्वर, वे पैसे जो मांगे थे उनमें से केवल सत्तर पैसे ही मेरे पास पहुँचे थे। मुझे बाकी पैसे भेज दीजिए क्योंकि मुझे इनकी बहुत ज़रूरत है। किंतु यह पैसे मुझे डाक द्वारा मत भेजना, क्योंकि डाकघर में कर्मचारी ठग हैं। लेंचो।